हाँ बच्चों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ सरल आवर्त गति में पिंड की स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा तथा कुल ऊर्जा। देखिए, सबसे पहले आता है स्थितिज ऊर्जा। सबसे पहले स्थितिज ऊर्जा। हम जानते हैं कि सरल आवर्त गति में S H S H M का मतलब हुआ सरल आवर्त गति, सिंपल हार्मोनिक मोशन में y बराबर हमने एक सूत्र बताया था small r sine omega t, समीकरण नंबर वन, जहाँ पर स्मॉल are दोलन का आयाम है, ओमेगा पिंड का कोणीय वेग है और टी जो है क्या है आपका जो है समय है। अब इस समीकरण एक को टी के सापेक्ष आप अवकल अवकलित करेंगे, इसका अवकलन करेंगे तो ये हो जाएगा आपका d y upon d t, और d y upon d t क्या हो जाता है, किसके बराबर होता है, वेग v के, ये भी आप जानते हैं। तो एक तरह से v बराबर हो गया d y upon d t equal to, तो ओमेगा बाहर आ जाता है तो ये हो जाएगा r omega cos omega t, sine omega t की जगह क्या हो जाएगा, कॉस ओमेगा टी। अब आपको निकालना है त्वरण। त्वरण ए बराबर आप जानते हैं d v upon d t, d v upon d t. तो एक तरह से v को आप जो है एक बार और जो है क्या करेंगे, इसका अवकलन करेंगे। तो आर ओमेगा तो हुआ ही हुआ है, इसके साथ एक ओमेगा कॉस का और आ जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस आर ओमेगा स्क्वायर, और कॉस ओमेगा टी का हो जाता है माइनस, ये जो माइनस है ना आप देख रहे हैं आगे से माइनस साइन ओमेगा टी। तो ए बराबर हो गया d v upon d t equal to minus r omega square sine omega t, या ए इक्वल टू आप कह सकते हैं minus omega square y. Y कहाँ से आ गया, वाई हो गया आपका आर साइन ओमेगा टी, ये आर साइन ओमेगा टी। तो हमने क्या कर दिया, माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई, ठीक है। तो इस प्रकार से पिंड पर लगने वाला प्रत्यानयन बल F बराबर हो जाएगा एम ए या minus m omega square y, ठीक है। ये ए की जगह आपने ये रख दिया तो माइनस क्या हो गया आपका एम ओमेगा स्क्वायर वाई। अब देखिए आगे हम आप इसको बताते हैं।
प्रत्यानयन बल द्वारा विस्थापन के विपरीत किया गया कार्य। डी डब्ल्यू बराबर हो जाएगा F multiplied by minus D Y. विपरीत किया गया इसलिए माइनस होगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका डी डब्ल्यू बराबर हो गया M omega square Y D Y, ठीक है। अब आपको निकालना है डब्लू, कार्य निकालना है, तो डब्लू बराबर हो जाएगा, लिमिट हो जाएगी zero to Y M omega square Y D Y. अब ये कांस्टेंट क्वांटिटी है, इसको हम क्या कर लेते हैं, बाहर ले लेते हैं, एम ओमेगा स्क्वायर वाई, ठीक है। और जीरो टू वाई अंदर हो जाएगा आपका वाई डी वाई। अब जो है इसका हम क्या कलन कर रहे हैं, समाकलन कर रहे हैं। इसके लिए एक सूत्र होता है समाकलन के लिए, x की पावर n डी एक्स, ठीक है, इक्वल टू होता है x की power n plus one upon n plus one. तो यहाँ पर y, x की जगह क्या है, y, तो y की पावर हो गई आपकी एक तरह से एक। तो ये कितना हो जाएगा आपका वन प्लस वन अपॉन क्या हो जाएगा वन प्लस वन। तो ये हो गया आपका एम ओमेगा स्क्वायर और ये हो गया आपका limit zero to y, y square upon two. तो दो, एक बट्टा दो बाहर आ गया, एक बट्टा दो बाहर आ गया, तो ये हो गया आपका M omega square Y square. अब देखिए पिंड पर किया गया यह कार्य पिंड में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। तो इसलिए के ये जो आपका डब्लू आपने निकाला ये किसके रूप में हो जाएगा, यू के रूप में संचित हो जाएगा स्थितिज ऊर्जा के रूप में। तो यू बराबर हो गया half M omega square Y. इसके बाद निकालेंगे आप गतिज ऊर्जा। आप जानते हैं गतिज ऊर्जा के लिए आप u वेग के लिए हमने सूत्र बताया था, u बराबर omega under root of y square minus sorry small r square minus y square बताया था, याद होगा आपको। तो किंतु किसी भी पिंड की गतिज ऊर्जा क्या होती है, के बराबर होती है हाफ एम वी स्क्वायर। तो यहाँ पर हाफ एम वी की जगह यू ले रहे हैं हम, you square. तो क्या हो गया आपका, यू का मान है आपका omega under root of r square minus y square. तो you square बराबर क्या हो जाएगा, ओमेगा स्क्वायर ठीक है, और ये अंडर रूट का चिन्ह हट जा, हट जाएगा, R square minus Y square. तो के का मान कितना हो गया आपका, के का मान आ गया एक बट्टा दो एम यू स्क्वायर की जगह क्या हो गया आपका ओमेगा स्क्वायर और ब्रैकेट में R square minus Y square. इससे स्पष्ट है कि पिंड की गतिज ऊर्जा के पिंड का विस्थापन y का मान बढ़ने पर घटती है और पिंड की साम्य स्थिति y इक्वल टू ज़ीरो पर अधिकतम होती है। अब आपको इसकी संपूर्ण ऊर्जा निकालनी है, तो संपूर्ण ऊर्जा बराबर हो जाएगा स्थितिज ऊर्जा धन गतिज ऊर्जा। तो कैपिटल ई बराबर हो गया u plus के, तो ये हो गया आपका half m omega square Y square plus half m omega square R square minus Y square. इसको आप देखिए, ये क्या हो गया आपका वाई स्क्वायर वाला टर्म क्या हो गया, कट गया। तो ये आ गया ई बराबर आ गया एक बट्टा दो half omega square R square. अब ओमेगा बराबर होता है टू पाई एन, जहाँ पर एन क्या है, आवृत्ति। तो ई का मान कितना आ गया एक बट्टा दो एम और ओमेगा की जगह हो गया टू पाई एन का होल स्क्वायर आर स्क्वायर. ठीक है, तो इसको आप सॉल्व करते हैं तो ये आ गया two pi square M N square R square. ठीक है, तो ये डेरिवेशन आपका जो है बड़ा इम्पोर्टेंट है, आपको इसको अभ्यास करना है। ठीक है।